हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में तो आज की इस वीडियो में हम आपको वेलेंटाइन डे की हिस्ट्री के बारे में बताने वाले हैं आखिरकार क्यूं 14 फर्वरी को ही वेलेंटाइन डे क्यूं मनाय जाता है तो आप लोग वीडियो को पुरा लास्तक देखेगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसा माना जाता है कि रोम का राजा प्रेम विवाह में विश्वास नहीं रखता था रोम के राजा का मानना था कि प्यार या प्रेम संबंध के कारण रोम के सैनिकों का ध्यान भंग होता था और रोम के लोग सेना में भरती होना नहीं चाहते थे ऐसे में वहां के राजा क्लाउडियस ने रोम में सैनिकों की साधी और सगाई पर रोक लगा दी यह बात संत वेलेन्टायंड को बिल्कुल पसंद नहीं आया और उन्होंने इसका खिलाफ आवाज उठाया और इसका विरुध जदाया इतना ही नहीं संत वेलेनटायंड ने रोम की राजा का निर्ने विरुधक जाकर साधिया भी करवाई ये सभी साधियां 14 फरवरी को सामोहिक विवाह के रूप में होती थी इस वज़ा से 14 फरवरी के दिन संत वेलेंटाइंड को फासी पर चढ़ा दिया गया तब से संत वेलेंटाइंड की याद में 14 फरवरी को वेलेंटाइंडे मनाया जाता है तो दोस्तों आसा करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें